हेलो एवरीवन, मेरी आवाज़ आ रही है सभी को? जरा एक बार कमेंट करो सभी लोग, मेरी आवाज़ साफ सुथरी आ रही है? चलो भाई, कौन कौन आ गया लाइव? खलीलाबाद, अच्छा, hello Jitendra, hello DJ, hello Ashish, Mujahid Khan, hello भाई, जितेंद्र पांडे, गोविंद, ऋषभ, और कौन है भाई? काफ़ी सारी बातचीत कर ली आप लोगों ने। अभिषेक पांडे, गुड इवनिंग सभी को, नमस्कार सभी को। तो जितने भी लोग मेरे साथ जुड़ चुके हैं सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोगों को गुड इवनिंग। क्लास की दोस्तों शुरुआत करते हैं, ठीक है। चलो एड वेड हटा दिया जाए। Okay, let's start the class. Good evening everyone, start करें भाई। चलो देखो दोस्तों, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कल रात में मैंने, आपको पता है जो बच्चे Unacademy के ऐप पर जुड़े हुए थे, तो कल रात में मैंने जो टॉपिक पढ़ाया था वो टॉपिक था लाइट। इस टॉपिक की खासियत ये थी, मतलब इस क्लास की खासियत ये थी कि इस टॉपिक में मैंने लाइट के थ्योरी पार्टिकल पे भी ध्यान दिया था, थ्योरी भी साथ साथ में पढ़ाया था, क्वेश्चंस जो है एमसीक्यू वो तो मैं करवा ही रहा हूँ, लेकिन थ्योरेटिकल पार्ट को भी मैंने कवर किया। तो जो भी बच्चे इस क्लास को करना चाहते हैं वो रात में साढ़े नौ बजे जुड़ें। कितने? साढ़े नौ बजे वाली क्लास में जुड़ें। तो आज वाली क्लास में जरूर जुड़ें, जरूर से देखें, काफ़ी बढ़िया और फ्रूटफुल क्लास मिलेगी आपको, देखने में बहुत सारी चीज़ें मिलेगी, ठीक है भाई। जितेंद्र पांडे जुड़ चुके हैं। सर नाइट वाली क्लास में बहुत मजा आया था, लाइट बिल्कुल समझ में आ रहा है, धन्यवाद, ऐसे ही डेली क्लास लीजिए, धन्यवाद भाई। तो नाइट वाली क्लास को जरूर देखें, बहुत ही बढ़िया क्लास है वो, उसको मैंने बहुत अच्छे तरीके से डिजाइन किया है, बहुत अच्छी तरीके से चीज़ें समझाने में उसको जो है वो किया है, तो उसे हम जरूर देखें। तो मैं आपको बता देता हूँ कि वो नाइट वाली जो क्लास है तो उसमें आज लाइट का सेकंड पार्ट पढ़ाएंगे हम। तो ये जो है उसमें लाइट का पार्ट टू रहेगा। इसमें न्यूमेरिकल पार्ट भी हम इंक्लूड करेंगे, आप पता है कि न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं, तो न्यूमेरिकल पार्ट को भी इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है भाई मेरे। तो ये जो क्लास है, आज की क्लास में हम क्या क्या कवर करेंगे, convex lens, concave lens, convex mirror, concave mirror, mirror formula, इसके साथ साथ में आपका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन और साथ साथ में जो डिफेक्ट होते हैं आंखों में, उन सभी चीजों को आज हम डिस्कस करेंगे। तो क्लास की शुरुआत करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है और प्रश्न बहुत ही आसान है, बहुत ही सीधा साधा है, बिना किसी नोक झोंक के सीधे सीधे आंसर दीजिए। अच्छा, वैक्सीनेशन के बाद में आपको फीवर हो गया आशीष, ओके कोई बात नहीं। Good evening DJ, good evening Sursuri, good evening Ashish, good evening सभी को, सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग। आप क्लास की शुरुआत हो चुकी है, सीधे सीधे आंसर दो फटाक से, समय बिना गवाए।
आंसर क्या होगा? देखो ग्रहों की परिक्रमा के बारे में बात करें, अगर हम दोस्तों कहें कि सोलर सिस्टम की खोज किसने की थी, तो याद रखेंगे कॉपरनिकस। क्या नाम था दोस्तों? कॉपरनिकस, याद रखेंगे सभी लोग। अब क्वेश्चन आता है कि ग्रहों की परिक्रमा गोलाकार है, ये किसने बताया था? तो ये बताया था दोस्तों केपलर ने। किसने बताया था? केपलर ने। और ये कैसा होता है? ये दोस्तों स्फेरिकल ओवल हो, ओवल होता है। राइट आंसर कॉमन नहीं oval will be the right answer, अंडाकार। मतलब ये कुछ इस तरीके की संरचना इसकी होती है, गोलाकार स्फेरिकल तो नहीं कह सकते, स्टेलर भी नहीं कह सकते, स्प्रेड सर्कल भी कह सकते, बल्कि अंडाकार इसकी ग्रहों की परिक्रमा होती है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि जितने भी ग्रह हैं ये सारे के सारे ग्रह किसी न किसी रूप में ओवल संरचना को करते हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं कि दोस्तों हमारी पृथ्वी, हमारा जो सूर्य है, सॉरी, ये रुका हुआ नहीं है। ऐसा नहीं है कि सूर्य एक जगह पर रुका हुआ है और उसके आसपास सभी चक्कर लगा रहे हैं, बल्कि सूर्य के साथ साथ में सूर्य ऐसे सूर्य है और सूर्य भी आगे बढ़ रहा है, इसके साथ में जो ग्रह लगा रहे हैं, जो बाकी के ग्रह हैं, ये जो चक्कर लगा रहे हैं, ये भी आगे की तरह बढ़ रहे हैं। मतलब साथ साथ भी आगे इस तरीके से रिवॉल्व भी कर रहे हैं, आगे आगे भी बढ़ रहे हैं और ग्रह अपनी एक्सिस पे भी बढ़ रहे हैं। कितने तरीके के रेवोल्यूशन कर रहे हैं ये हमारे ग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुक्त रूप से निलंबित चुंबक किस दिशा की ओर संकेत करता है? यदि किसी चुंबक को हम लें, मान लो ये चुंबक है और इसे हमने धागे से बांध दिया, तो इसकी जो दो एंड हैं ये किस डायरेक्शन को शो करेंगे? एक एंड किस डायरेक्शन को शो करेगा? इलिप्स भी बोल सकते हैं, वही चीज है, अंडाकार इलिप्स भी बोल सकते हैं, वही चीज है। तो दोस्तों एक जो साइड होता है वो नॉर्थ को रिप्रेजेंट करता है और दूसरा जो साइड होता है वो साउथ को रिप्रेजेंट करता है, मतलब उत्तर और दक्षिण। क्या हो जाएगा? उत्तर और दक्षिण। B will be the right answer, याद रखेंगे दोस्तों, B will be the right answer. Law of magnetism की बात करें तो बहुत सारे साइंटिस्ट ने इसका निर्माण किया था, राइट। आगे चलें, अगला प्रश्न। क्वेश्चन क्या है जरा ध्यान से देखेंगे। दूध को दही में बदलने के लिए किस बैक्टीरिया का प्रयोग किया जाता है? एक क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों कि दूध को शरीर के अंदर पचाने के लिए कौन सा एंजाइम जरूरी होता है, तो उस एंजाइम का नाम है रेनिन। जो बच्चा होता है उसमें रेनिन की मात्रा बहुत ज्यादा है और जो बूढ़े लोग हो जाते हैं उनमें रेनिन की मात्रा बहुत कम है। रेनिन ही वो एंजाइम है जो दूध को पचाता है। सांप में रेनिन नहीं पाया जाता तो मतलब सांप दूध नहीं पीता, और अगर आप दूध पिलाते हो तो ये आप उसकी हत्या कर रहे हो। सांप जो है दूध पीने के बाद उसे निमोनिया हो जाता है, उसकी मृत्यु हो जाती है। कौन सा बैक्टीरिया है? लैक्टोबैसिलस। क्या बनेगा दोस्तों? Lactobacillus will be the right answer. दूध को दही में बनाने के कारण दही में लैक्टिक एसिड पाया जाता है। अगला प्रश्न, साइना नेहवाल किस खेल से जुड़ी हुई हैं? आपको क्या बताना है, साइना नेहवाल किस खेल से जुड़ी हुई हैं? क्रिकेट से जुड़ी हैं, बैडमिंटन से जुड़ी हैं, जिम्नास्टिक से जुड़ी हैं, है ना, या फिर टेनिस से जुड़ी हैं? तो सबको पता है, बताओ, बताने की जरूरत है नहीं। सुरसुड़ी भाई, कविता, आशीष, मुजाहिद खान, दुर्गेश बरोरा, राइट आंसर क्या बनेगा? Tennis will be right answer. Saina Nehwal किससे जुड़ी है? बैडमिंटन, नॉट टेनिस, बैडमिंटन से जुड़ी है। A will be the, C will be the right answer, ठीक है, C will be the right answer, badminton से जुड़ी है, टेनिस से नहीं हुई है, बैडमिंटन होगा। स्वतंत्रता से पूर्व असंख्य रियासतों में कौन सी रियासत सबसे बड़ी थी? दोस्तों ये जो रियासत थी ना, इनके इनके जो राजा थे या जो निजाम थे या फिर जो शासक थे, वो सहायक संधि अपने ये थे हैदराबाद के निजाम। हैदराबाद दोस्तों स्वतंत्रता के पूर्व में सबसे बड़ी रियासत थी, इसीलिए सरदार वल्लभ भाई पटेल के लिए सबसे बड़ी मुसीबत यही थी। हैदराबाद के निजाम को ऑपरेशन के द्वारा, जिसका नाम था ऑपरेशन पोलो के द्वारा भारत में एनेक्स किया गया, क्योंकि ये भारत के बीचों बीच में था और बहुत ज्यादा मुसीबत क्रिएट करता अगर भारत में से एनेक्स नहीं किया जाता। और दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट चीज है, बिलवारी। बिलबारी सबसे छोटी रियासत, इसे रियासत भी नहीं कह सकते, परिवार कह लो। सबसे छोटी रियासत थी जो अपने आप में किसी परिवार के बराबर ही है, जिसकी जनसंख्या मात्र 24 थी। समझ रहे हो? तो ये अपने आप में एक मोहल्ला भी नहीं कह सकते, परिवार है। 24 थी, ये सबसे छोटी रियासत थी बिलबारी। और सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? हैदराबाद। इसकी जनसंख्या लगभग 1.5 करोड़ थी। स्वतंत्रता के पहले 563 रियासतें थी और इन 563 रियासतों को एक सूत्र में बांधने वाले व्यक्ति का नाम था सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन, उष्णता या हीट से संबंधित भौतिक विज्ञान की शाखा को क्या कहा जाता है? So which of the following science related to the heat, related to the heat, ऊष्मा से संबंधित। दोस्तों ऑप्टिक्स किससे संबंधित है? लाइट से संबंधित है, लेंस से संबंधित है, इसे हम क्या कहते हैं? ऑप्टिक्स। एकॉस्टिक किससे संबंधित है दोस्तों? साउंड से संबंधित है, साउंड से संबंधित है। रिलेटिविटी, रिलेटिविटी किससे संबंधित है? टाइम और पोजीशन से संबंधित है, टाइम और स्पीड से संबंधित है, लाइट की स्पीड उसे हम रिलेटिविटी कहते हैं। और जो बच्चा थर्मोडायनेमिक्स वो किससे संबंधित है? राइट आंसर बन जाएगा हमारा हीट से संबंधित। Theory of relativity Albert Einstein के द्वारा दी गई थी। किसके द्वारा दोस्तों? Theory of relativity Albert Einstein के द्वारा दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिस्तौल का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? पिस्तौल का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? अब देखो दोस्तों, इसमें अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो एक दो ऑप्शन तो आपके ऐसे ही हट जाएंगे, जैसे कि मार्कोनी ने रेडियो का आविष्कार किया, तो मार्कोनी को दोस्तों हटा दो, भैया ये तो हो नहीं सकते, इन्हें हमने हटा दिया। अब हमारे पास तीन बचे, William Hunt, Robert, Robert H Goddard और Samuel Colt. Samuel Colt is the right answer.
Samuel Colt will be the right answer. William Hunt ने दोस्तों सेफ्टी पिन का आविष्कार किया। किसका आविष्कार किया था? सेफ्टी पिन का आविष्कार इन्हीं के द्वारा किया गया। और रॉबर्ट एच गॉडार्ड ने सबसे पहले रॉकेट बनाया था, है ना। रॉकेट सबसे पहले किसके द्वारा बनाया गया था? विलियम रॉबर्ट एच गॉडार्ड के द्वारा। ठीक है दोस्तों, तो ये रॉबर्ट एच गोडार्ड है जिनके द्वारा ये बनाई गई है इस मिसाइल, और ये विलियम हंट है जिनके द्वारा सेफ्टी पिन बनाया गया है। सुई जो सिलाई मशीन वो भी इन्हीं के द्वारा बनाई गई थी। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बर्फ, धूल और न्यूक्लियस से बना एक खगोलीय पिंड है? देखो इसकी एक विशेषता होती है कि जैसे जैसे ये जो खगोलीय पिंड है, जैसे जैसे ये खगोलीय पिंड सूर्य के नजदीक आता है, वैसे वैसे इसकी जो पूंछ है वो लंबी होती जाती है। कैसी होती जाती है? लंबी होती जाती है, बहुत लंबी हो जाती है। और इसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों तारा तो हो नहीं सकता कि सूर्य के नजदीक कोई तारा रिवॉल्व नहीं कर सकता, इसे हटा दो। और तारा बनता किससे? गैस का बनता है, हाइड्रोजन हीलियम। मून चंद्रमा नहीं है, इसे भी हटा दो। ठीक है, बचा क्या हमारे पास? Comet will be the right answer. तो इसे हम क्या कहते हैं? कॉमेट कहते हैं। कॉमेट मुख्य रूप से किसका बना है? बर्फ का बना है, धूल का बना है, न्यूक्लियस का बना है। और जैसे ये सूर्य के नजदीक आता है, सूर्य से निकलने वाली जो, जो न्यूट्रॉन्स हैं, जो फ्लेम्स हैं, उसके कारण इसकी पूंछ लंबी हो जाती है, क्योंकि ये सभी चीजें बहुत दूर चली जाती हैं। ठीक है, अब ये देख सकते हैं तो tails get longer at comets gets gets to the sun. जैसे जैसे ये सूर्य के नजदीक आता है, इसकी टेल जो है वो लंबी होती जाती है। अगला प्रश्न, स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा कब की गई थी? बताओ भाई, स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा कब की गई थी? स्वदेशी आंदोलन मतलब बंग भंग आंदोलन का एक भाग। किसका भाग था दोस्तों? बंग भंग आंदोलन। अब ये दोस्तों बंग भंग आंदोलन क्या था? आप सबको पता है कि 1905 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल का विभाजन कर दिया, राइट। लॉर्ड कर्जन, बंगाल का विभाजन 1905, और उसी को लेके कॉमेट को हिंदी में धूमकेतु कहते हैं दोस्त मेरे, कॉमेट को हिंदी में धूमकेतु कहते हैं। ठीक, धूमकेतु है, सॉरी धूमकेतु। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये हो जाएगा 7 अगस्त 1905। क्या हो जाएगा दोस्तों? 7 अगस्त 1905 will be the right answer. ठीक है भाई मेरे, 7 अगस्त 1905 को स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा की गई थी। इसके बाद में स्वदेशी आंदोलन के बाद में क्या हुआ? लोगों ने कपड़े जलाना स्टार्ट कर दिए, विदेशी कपड़े नहीं पहनेंगे, विदेश विदेशी स्कूल में नहीं जाएंगे, विदेशी वकीलों से नहीं मिलेंगे, विदेशी जो नोटिस आते हैं, जो कार्यालय नोटिस आते हैं, उनका उनका अब पालना स्टार्ट हो गया था। तो विदेशी आंदोलनों को एक बड़ी लहर मिली थी और ये भारत का पहला एक ऐसा आंदोलन था जिसमें आम जनता ने पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से प्रधानमंत्री सबसे लंबे कार्यकाल तक मुख्यमंत्री पद पर बने रहे? क्वेश्चन पूछा जाता है भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री, तो सरोजिनी नायडू, सुचेता कृपलानी। क्या नाम था इनका? सुचेता कृपलानी, जो कि उत्तर प्रदेश की बनाई गई थी और भारत की पहली महिला गवर्नर सरोजिनी नायडू थी। अच्छा, कौन से मुख्यमंत्री हैं जो सबसे ज्यादा दिनों तक जो है कुर्सी पर रहे? तो लगभग 26 साल के अराउंड कुर्सी पर रहे हैं। इनका नाम क्या है? इनका नाम है पवन कुमार चमलिंग। क्या नाम है? Jyoti Basu is not the right answer, Pawan Kumar Chamling is the right answer. ये आंसर सही हो जाएगा। अब मुझे आप लोग ये बताएंगे कि पवन कुमार चमलिंग किस राज्य के थे? आपको बताना है कि पवन कुमार चमलिंग किस राज्य से बिलोंग करते हैं, फटाफट बताइए। तो तेजी में कमेंट आना चाहिए, बहुत तेजी में कमेंट आना चाहिए। आंसर होगा दोस्तों सिक्किम। तो पवन कुमार चमलिंग जो है वो सिक्किम राज्य के थे, लगभग 24 साल एक सौ पैंसठ, छब्बीस साल नहीं 24 साल, 24 साल 165 दिन तक ये चीफ मिनिस्टर रहे हैं। दूसरे नंबर पर आते हैं ज्योति बसु। कौन आते हैं? ज्योति बसु, जो कि वेस्ट बंगाल के थे। ये लगभग 23 साल और एक सौ सैंतीस दिन तक प्रधान मुख्यमंत्री रहे हैं। तीसरे नंबर पर आते हैं ग्योगेंग अपांग, जो कि अरुणाचल प्रदेश के थे, लगभग 22 साल इन्होंने शासन किया है। तो आप यहां पर देख सकते हैं काफी समय तक रहने वाले मुख्यमंत्रियों की लिस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमएमयू का विस्तार क्या है? What is the full form of MMU? Saga Dawa, Tawang Math, Kanchenjunga, ये सभी के सभी सिक्किम में है। बहुत ही बढ़िया आशीष, एक नंबर। सर ये दिखा, देखो इन दुष्टों को मेरा दुर्गा माता बोल रहे हैं। अच्छा <laughs> अब ये भी तुम लोग शिकायत करोगे बचपन की तरह, डील ऑन your own. है? दुर्गा हो तो दुर्गा की तरह इन लोगों का चुप कराओ। क्या बनेगा answer? Memory management unit is the right answer. Memory management unit is the right answer. This is the full form of MMU. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ग्रह को सुबह का तारा कहा जाता है? मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार कहा जाता है।
दोस्तों अगर हम मरकरी की बात करें तो सबसे नजदीक सूर्य के यही है, जिसका कोई उपग्रह नहीं है मरकरी का। अगर हम वीनस की बात करें तो वीनस का मतलब हो दोस्तों शुक्र होता है। क्या मतलब होता है इसका? शुक्र। और शुक्र ग्रह के पास में कोई उपग्रह नहीं है, जिस तरीके से बुध के पास नहीं है। सुबह का तारा कह लो, शाम का तारा कह लो, पृथ्वी की बहन कह लो, सबसे गर्म जो है ग्रह कह लो और सबसे चमकीला ग्रह कह लो, all is all about the Venus. Venus is the right answer. ठीक है, अब हमारे सबसे नजदीक अगर हम बात करें, वीनस एकदम सेम टू सेम पृथ्वी की तरह है, तो फिर हम मार्स पे क्यों जा रहे हैं, वीनस पे क्यों नहीं जा रहे हैं? भाई अगर हमें पृथ्वी, अगर पृथ्वी के जैसे ही ग्रह चाहिए तो सेम टू सेम वीनस है। तो फिर तो रीजन इसका ये है कि वीनस जो है वो बहुत ज्यादा गर्म ग्रह है, बहुत ही ज्यादा गर्म ग्रह है। इतने ज्यादा टेम्परेचर पर किसी भी तरीके के स्पीसीज के होने की संभावना नहीं है। हम केवल उसी ग्रह पर जीवन तलाश कर सकते हैं जिस ग्रह पर पानी एग्जिस्ट कर सके। और पानी एग्जिस्ट कितने डिग्री तक कर सकता है तो आपको पता होना चाहिए कि मैक्सिमम पचास, मैक्सिमम 50 से 60 डिग्री मैक्सिमम टेम्परेचर है। इससे ज्यादा अगर किसी ग्रह का टेम्परेचर है तो पानी वहां पर मौजूद नहीं रहेगा, सारा का सारा भाप में बदल जाएगा। ठीक है, और ये संभावना किस पर है? मार्स पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम स्थल तिब्बत में है? तिब्बत में एक झील है जिसका नाम है मानसरोवर झील, और मानसरोवर झील से दो नदियां निकलती हैं। एक नदी का नाम है दोस्तों सतलुज। सर हमारी शादी है, बारात, बारात इस्लामाबाद जाएगी। <laughs> नहीं भाई, अभी हमें फॉरेन टूर का बिल्कुल भी जो है इंटरेस्ट नहीं है फॉरेन टूर में, तो इस्लामाबाद आप ही जाइए। अरे यही करो तुम लोग, हैं, और कोई काम नहीं बचा है। Brahmaputra will be the right answer, Brahmaputra will be the right answer. ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी को दोस्तों बांग्लादेश में जमुना कहा जाता है, याद रखेंगे। बांग्लादेश को इसे जमुना नाम से पुकार, पुकारा जाता है, याद रखेंगे। महानदी दोस्तों किस राज्य में बहती है? उड़ीसा में बहती है, याद रखेंगे सभी लोग। ठीक है, आप क्वेश्चन पूछा जाए भुवनेश्वर किस नदी के किनारे है, तो वो महानदी किनारे कटक। इसके अलावा गोदावरी की अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र हो गया, महाराष्ट्र के क्षेत्र में है। एक बांध है गोदावरी नदी पर जिसका नाम है जायकवाड़ी बांध। क्या नाम है दोस्तों? जायकवाड़ी बांध। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि जायकवाड़ी बांध किस नदी पर है, तो वो हमारा गोदावरी नदी पर है। महानदी पर हीराकुंड बांध है, ठीक है, महानदी पर हीराकुंड बांध है। एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी को हम रेड रिवर भी कहते हैं, लाल नदी भी कहते हैं, भारत में बहने वाली ये रेड रिवर भी इसे कहा जाता है। कैशे मेमोरी क्या होता है? कैशे मेमोरी का मतलब टेम्परेरी मेमोरी। कैशे का मतलब क्या होता है कि जब भी हम कोई चीज कार्य कर रहे हैं, सर्फिंग कर रहे हैं, कोई चीज देख रहे हैं, तो एक मेमोरी में छोटी सी चीज सेव हो जाती है, उसे हम कैशे मेमोरी कहते हैं। तो किसे कहा जाता है कैशे मेमोरी? रैम को कहा जाता है, रोम को कहा जाता है, ई रोम को कहा जाता है, या फिर ईपी रोम को कहा जाता है। किसे कैशे मेमोरी कहा जाता है?
हाँ देखो सही कह रहा है लड़का, दहेज में इन्हें एक सैंतालीस डायनामाइट और एटम बम मिलेगा। हाँ यही सब मिलेगा। और बारात में इनकी डांस करने दो चार आतंकवादी संगठन भी आएँगे, है ना। आंसर होगा दोस्तों RAM. RAM is a cache memory का पार्ट है, याद रखेंगे सभी लोग। सो रैम इज, रैम में क्या होता है कि मेमोरी है, थोड़ी सी चीजें सेव हो जाती हैं कुछ समय के लिए, उसके बाद डिलीट हो जाती है, तो कैशे मेमोरी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी उच्च स्तर में उपस्थिति से मधुमेह होता है, डायबिटीज होती है? तो दोस्तों आप सबको पता है कि डायबिटीज किसकी कमी के कारण होती है? तो दोस्तों इंसुलिन, इंसुलिन की कमी के कारण होती है। इंसुलिन निकलती कहां से है? तो दोस्तों आइलेट, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, यहां से इंसुलिन निकलती है। ठीक है, अब क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इंसुलिन किस चीज को डाइजेस्ट करता है? तो जिस चीज को डाइजेस्ट करता है उसी चीज के कारण दोस्तों आपको पता होना चाहिए डायबिटीज होना चाहिए, तो ये डाइजेस्ट करता है ग्लूकोज को। किसको डाइजेस्ट करता है? ग्लूकोज को, और ग्लूकोज ही इसका सही आंसर बन जाएगा। C will be the right answer. समझ गए? तो कभी-कभी किसी को डायबिटीज होती है तो हम लोग क्या कहते हैं, यार चीनी मत खाओ, उनको लगता है कि शुगर सुक्रोज के कारण ऐसा हो रहा है। सुक्रोज नहीं हो रहा है, एंड प्रोडक्ट तो ग्लूकोज ही बनेगा। ग्लूकोज की अधिकता के कारण होती है डायबिटीज। और जिनको डायबिटीज होती है उनके साथ में बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ब्लड क्लॉटिंग की प्रॉब्लम होने लग जाती है। किसकी प्रॉब्लम होती है? ब्लड क्लॉटिंग की प्रॉब्लम होती है। दूसरी चीज किसकी प्रॉब्लम होती है दोस्तों? इम्यूनिटी पावर कमजोर हो जाती है, उनकी प्रतिरोधक क्षमता खराब होने लगती है, और ऐसे लोगों के लंग्स बाकी चीजें वो भी खराब होने लगती हैं। तो याद रखेंगे डायबिटीज बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूक्लियस में एटॉमिक नंबर किसके द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है? किसी भी न्यूक्लियस की अगर हम बात करें तो न्यूक्लियस के अंदर होता है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, और न्यूक्लियस के बाहर रिवॉल्व करते हैं इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन की खोज की थी जे जे थॉम्सन ने, प्रोटॉन की खोज की थी रदरफोर्ड ने, और न्यूट्रॉन की खोज की थी जेम्स चैडविक ने। ठीक है, अब अगर हम बात करें यहां पर कि परमाणु क्रमांक कौन शो करेगा, तो proton will be the right answer. लेकिन अगर कोई भी एटम न्यूट्रल है, ठीक है, लेकिन अगर उनका टारगेट न्यूट्रॉन है, सॉरी न्यूट्रल है, तो हम ये कहेंगे कि proton is always equal to electron. Electron और प्रोटॉन दोनों बराबर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से इनपुट डिवाइस कौन सा है? Which of the following is a input device? Monitor, printer, floppy disk और joystick. Which of the following is a input device? बताओ भाई फटाफट।
Which of the following is a input device? इनमें से कौन जो है वो इनपुट डिवाइस है? तो दोस्तों joystick is the right answer. बचपन में खेलने के लिए आजकल जो पबजी बच्चे खेलते हैं उसी के लिए इंपॉर्टेंट होता है। आसान क्वेश्चन है। फाउंटेन पेन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? ये बहुत ही बढ़िया सा पेपर है, बहुत ही एवरेज सा पेपर है। ग्रुप डी में ऐसे आसान आसान क्वेश्चन बहुत सारे मिल सकते हैं आपको, लेकिन ये मान के मत चलो कि आसानी पेपर आएगा, क्योंकि अगर आप ये मान के चलोगे कि आसानी पेपर आएगा तब तो फिर बात ही खत्म, ख-, ख-, बेकार हो जाएगी। ऐसे पेपर भी आए हैं देख के आपका रूह कांप जाएगी, है ना। क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं और क्वेश्चन डिफिकल्ट भी आते हैं, तो डिपेंड करता है आपकी किस्मत के ऊपर है कि आपको कौन सा पेपर मिल जाए। ntpc में भी यही हुआ है, किसी किसी का पेपर इतना डिफिकल्ट आ गया कि बेचारा मुंह लटका के आ रहा है, अरे सर क्या बताएं बहुत ही खराब पेपर आता है। किसी किसी का ये पेपर आ गया कि भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे। तो डिपेंड करता है आपकी किस्मत क्या है। फाउंटेन पेन का आविष्कार किया था वाटरमैन ने, A will be the right answer. Edison ने दोस्तों बल्ब का आविष्कार किया था और जेम्स डेवर ने थर्मोफ्लास्क का आविष्कार। भारत में कौन सा दिन संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है? Which of the following day is celebrated as the Constitution Day? ठीक है, कौन सी? Priya Meena, good evening Priya, how are you, कैसी हैं भाई? मंजू ने आंसर दिया है, और रितेश गुप्ता ने आंसर दिया है, सुश्री ने आंसर दिया है। 19 का, 19 का आंसर दीजिए भाई। संविधान दिवस कब मनाते हैं? यस, आंसर आ रहा है सही। वीश ने आंसर दिया है, प्रिया ने आंसर दिया है, शिवशंकर ने आंसर दिया है। राइट आंसर विल बी 26 नवंबर। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा का निर्माण हुआ था और इसी दिन संविधान दिवस हम मनाते हैं। झंडा दिवस कब मनाते हैं बताओ जरा फटाफट। झंडा दिवस, झंडा दिवस कब मनाया जाता है फटाफट बताइए। झंडा दिवस कब मनाते हैं? जिस दिन झंडे को अडॉप्ट किया गया था। और झंडे को अडॉप्ट कब किया गया था? 26/11 मत बताओ भाई, बताइए। तो 22 जनवरी बता रहे हैं शुभेंद्रु शेखर नायक, विधि दिवस भी कहते हैं, सही है सही है। Hello Swadipta, how are you? 22 July is the right answer, 22 July is the right. ठीक है, तो एक बार कहने से पहले एक बार चेक कर लो अच्छे से, गड़बड़ी मत करो। और भैया सभी लोग एक बार लाइक कर दो यार, कम से कम 50 लाइक तो पहुंचा ही दो, एक बार सभी लोग लाइक कर दो।
Next question, Notre Dame cathedral कहां पर है? दोस्तों जहां पर नोट्रे डेम कैथेड्रल है वहां के बारे में इंफॉर्मेशन बताता हूं। ये एक ऐसा देश था जिसने अमेरिका को स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी गिफ्ट किया था। समझ रहे हो कब गिफ्ट किया था? जब अमेरिका आजाद हुआ। अमेरिका की आजादी पर इस देश ने स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी गिफ्ट किया था। दूसरी चीज समझना दोस्तों, यूनेस्को का हेडक्वार्टर भी यहीं पर है, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है। अब दो इंपॉर्टेंट चीजें बताने के बाद भी अगर तुम्हारा आंसर सही ना आए तो मैं तुमसे क्या ही कहूं, कहना ही बेकार है। ठीक है भाई, Paris will be the right answer, Paris will be the right answer. France के बारे में बात हो रही थी तो फ्रांस के पेरिस में नोट्रे डेम कैथेड्रल है, ये है Notre Dame cathedral, right answer बन जाएगा। अगला प्रश्न, पहली आईपीएस ऑफिसर जो अभी पुडुचेरी की राज्यपाल हैं, पुडुचेरी की राज्यपाल हैं, काफी विवादों में भी रही हैं, कुछ समय पहले दिल्ली के सीएम पोस्ट की दावेदार भी थी, लेकिन बाद में फिर इनकी हार हो जाती है और पुडुचेरी की इन्हें गवर्नर, उपराज्यपाल, लेफ्टिनेंट गवर्नर है, नॉट द गवर्नर, उपराज्यपाल है, लेफ्टिनेंट गवर्नर है, तो इनका नाम है किरण बेदी। क्या बनेगा answer? B will be the right answer. कोई इतना बड़ा व्यक्ति तो नहीं है कि जो ये आंसर दे रहा हो स्मृति ईरानी, भैया ऐसा आंसर ना दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरिकता संविधान के किस भाग में है? शेड्यूल नहीं पूछ रहा है, भाग पूछ रहा है, याद रखना इस चीज को। तो दोस्तों भाग तीन की अगर हम बात करें तो इसमें फंडामेंटल राइट्स है। क्या है दोस्तों? फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार लिए कहां से हैं? यूएसए के संविधान से लिए गए हैं, अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। अखिलेश सही आंसर दे रहे हैं, दुर्गा सही आंसर दे रही है, फाइटर सही आंसर दे रहे हैं, कविता, शादिया, ऋषभ, सुनील, आशीष, गोविंद, अभि पाठक, मंजू, Durga, Lalit, everyone, Shivshankar. Right answer क्या होगा दोस्तों? भाग दो, भाग दो है। भाग एक में भारत के संघ क्षेत्रों के बारे में है, भाग तीन में फंडामेंटल राइट्स हैं, फंडामेंटल डीपीएसपी भी है, ठीक है। भाग चार में, तो भाग चार में दोस्तों डीपीएसपी है, directive principle of state policy भी है इसी में, और साथ साथ में फंडामेंटल ड्यूटीज भी है। तो भाग अगर हम इसकी बात करें, भाग एक की तो यूनियन टेरिटरी, भाग दो की सिटीजनशिप, भाग तीन की फंडामेंटल राइट, भाग चार में direct DPSP, directive principle of state policy, भाग चार ए में फंडामेंटल ड्यूटीज है, भाग पांच, पांच में यूनियन है और भाग छह में स्टेट है।
अवंती महाजनपद, अवंती महाजनपद की राजधानी क्या थी? मैं हिंट देता हूं दोस्तों, पहली हिंट है कि अवंती महाजनपद की जो राजधानी थी वहां पर कुंभ मेला लगता है। कौन सा मेला लगता है? कुंभ मेला लगता है। अभी भी आपके पास दो ऑप्शन बच गए होंगे, चलो मैं दूसरा ऑप्शन देता हूं। कुंभ मेला जिस नदी के किनारे लगता है उसका नाम है दोस्तों शिप्रा नदी। किस नदी के किनारे लगता है? शिप्रा नदी के किनारे कुंभ मेला लगता है। अब तो आंसर दे दो भाई मेरे, अब तो सही आंसर दे दो। तो अवंती जो महाजनपद थी उसकी राजधानी, क्या राजधानी पता चल रही है? कुंभ मेला, शिप्रा नदी, Ujjain will be the right answer. Ujjain will be the right answer, D answer सही हो जाएगा। तो देखो काशी की अगर हम बात करें तो बनारसी हो जाएगा, कौशल की श्रीवस्ती थी, अंग की चंपा थी, चेदी की शक्ति शक्तिमती थी, बस कौशाम्बी हो जाएगा, कुरु का इंद्रप्रस्थ हो जाएगा। ये सभी राजधानी और सभी चीज के बारे में, ठीक है। अनुच्छेद 59 किससे संबंधित है? अनुच्छेद 59 किससे संबंधित है? फटाफट कमेंट करो, क्या लिख रहे हैं लड़के। I have cracked group D as well, technician in the C N C N two I have posted in the Durgapur railway station. अरे बहुत ही बढ़िया, इतने सारे भैया सुदीप तो तुमने एग्जाम निकाल रखे हैं, है ना। अब क्या करने का इरादा है? अब तो रेलवे का वही पेपर है, स्टेशन मास्टरी एक अच्छी पोस्ट है जिसमें तुम जा सकते हो, टीए जा सकते हो, ट्रैफिक टीसी जो ट्रैफिक अप्रेंटिस होता है टीए का, वो कर सकते हो। तो whom does article 59 belong? दोस्तों राष्ट्रपति का जो आर्टिकल है वो बावन से स्टार्ट होता है, इकसठ तक जाता है, मतलब कुछ ना कुछ बातें राष्ट्रपति से रिलेटेड होंगी। तो भारत का राष्ट्रपति, संघ की कार्यपालिका स्थिति हटा दो, राष्ट्रपति का निर्वाचन, राष्ट्रपति का निर्वाचन पहले ही आ जाता है। राइट आंसर राष्ट्रपति पद के लिए शर्तें, A will be the right answer. Mostly बच्चों ने आंसर एकदम सही दिया है। तो बावन में भारत के राष्ट्रपति का जिक्र किया गया है, तिरपन में संघ की कार्यपालिका शक्ति है, चौवन में राष्ट्रपति का निर्वाचन है, छप्पन में राष्ट्रपति के लिए निर्वाचन की रीति है, राष्ट्रपति की पद पद अवधि कितनी है, पुनर्निर्वाचन की पात्रता है, और 59 की अगर हम बात करें तो उसमें जो है उसके बीच में शर्त है। घारापुरी की गुफाओं को किस नाम से जाना जाता है? जरा बताओ, घारापुरी की गुफाओं को किस नाम से जाना जाता है?
हाँ, महाभियोग जो है इकसठ में है, ठीक है, एकदम सही है, महाभियोग इकसठ। घारापुरी की गुफाओं की अगर हम बात करें तो तीन गुफाएं महाराष्ट्र में मुख्य रूप से हैं, एलोरा की गुफाएं, अजंता की गुफाएं और एलिफेंटा की गुफाएं। जो एलिफेंटा की गुफाएं उन्हें ही हम घारापुरी की गुफाएं कहते हैं। इसी तरीके से एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि कार्ले की गुफाएं या फिर कार्ले चैत्य के जो मंदिर हैं वो भी कहां पर है, महाराष्ट्र में ही है। ये चीज भी आप याद रखिएगा। तो एलिफेंटा केव्स हैं, आप देख सकते हैं, सिटी ऑफ केव्स भी कहते हैं, right, they are the Elephant Island और द घारापुरी, एक सिटी ऑफ केव्स है, बहुत सारी यहाँ पर गुफाएं हैं, मुंबई के हार्बर में मौजूद है ये। इसी तरीके से अगर हम बात करें अजंता गुफाओं की तो सह्याद्री की पहाड़ियों पर मौजूद है, कहाँ पर मौजूद है, सह्याद्री की पहाड़ियों पर मौजूद है, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज में लिया गया है। क्वेश्चन पूछा गया था कि अजंता की गुफा में कुल कितनी गुफाएं, तो टोटल 29 केव्स हैं, जिनमें 25 जो, जो है वो बिहार है और 4 जो है वो चैत्य हैं। चैत्य के बारे में बता चुका हूं, बौद्ध धर्म के जो मंदिर होते थे उन्हें हम चैत्य कहते हैं। इसी तरीके से अगर हम अजंता की बात करें, एलोरा की बात करें तो यहाँ पे 34 गुफाएं हैं, जिनमें च-, 17 जो गुफाएं हैं वो ब्रह्म समाज से हैं और 12 बुद्धिस्ट हैं और 5 जो है वो जैन है। सभी ध-, धर्मों का संगम। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्त आयोग किस अनुच्छेद में वर्णित है, बताइए जरा। वित्त आयोग किस अनुच्छेद में वर्णित है? आर्टिकल दो सौ छाछठ, दो सौ सड़सठ, दो सौ अस्सी, तीन सौ। दोस्तों तीन सौ ए आर्टिकल पहले 31 में हुआ करता था। आर्टिकल 31 को एबोलिश कर दिया गया, खत्म कर दिया गया और खत्म करके एक आर्टिकल दूसरा बना दिया गया जिसे हम आर्टिकल 300 ए कहते हैं। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? और आर्टिकल 280 जो है ये वित्त आयोग से संबंधित है, तो राइट आंसर जो बनेगा वो सी बनेगा। किस किस ने आंसर दिया है? फाइटर ने आंसर दिया है, प्रिया ने आंसर दिया है, अखिलेश ने दिया है, सुश्री ने दिया है, ऋषभ ने दिया है, कविता ने दिया है, ठीक है। पहले हेड थे इसके केसी त्यागी, प्रेजेंट में एन के सिंह है। बहुत ही बढ़िया। वर्तमान में वित्त आयोग के अध्यक्ष या फिर 14वें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम क्या है? एन के सिंह। 14वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह। बहुत ही अच्छी चीज बताई है, ठीक है भाई। और आर्टिकल जो 300 ए है इसे कहते हैं राइट टू प्रॉपर्टी। क्या कहते हैं भाई मेरे? राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार। और ये एक लीगल राइट हो चुका है और ये पहले फंडामेंटल राइट था, अब ये क्या हो गया है? लीगल राइट हो गया है। आर्टिकल दो सौ छाछठ और दो सौ सड़सठ की बात करें तो दो सौ छाछठ में जो संचित निधि है, जो संचित फंड होता है, कंसोलिडेटेड फंड होता है, उसके बारे में बात कही गई है। और इसी तरीके से आ, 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 टू, टू सिक्सटी सेवन में कंटिजेंसी फंड के बारे में बात कही गई है। ठीक है दोस्त, आगे चलें।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अंकिया नाट किस राज्य का लोक नृत्य है? अंकिया नाट के बारे में बेसिक बेसिक चीजें बता देता हूं कि अंकिया जो नाट है, पहली चीज तो ये है कि दोस्तों ये मेल, जो मेल होते हैं उनके द्वारा नाचा जाता है, डांस किया जाता है अंकिया नाट में। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया, एक बार एसएससी में पूछा गया, एक बार सीएचएसएल में पूछा गया, ये दो बार सीपीएम में भी पूछा गया। अंकिया नाट की अगर हम बात करें तो दोस्तों इस राज्य में, जिस राज्य में अंकिया नाट है उसी राज्य में, उसी राज्य में ऐसी चीज बताएं जो कि ऐसी कोई चीज ये है ही नहीं, ठीक है। तो भोगाली, भोगाली नृत्य या फिर भोगली नृत्य कहते हैं, भोगाली बिहू नृत्य होता है, ठीक है, रंगोली नृत्य होता है, रंगोली बिहू नृत्य होता है। राइट आंसर क्या बनेगा? Assam is the right answer. अब असम से क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, ऑलरेडी मैं बहुत बार बता चुका हूं, बताने की जरूरत ही नहीं है। दोस्तों मणिपुर से क्वेश्चन बनता है कि मणिपुर में पहला भारत का तैरता हुआ एलिमेंट्री स्कूल खोला गया है। भारत मणिपुर में लोकटक झील है। मणिपुर में दोस्तों एक और क्वेश्चन बनता है कि मणिपुर में संघाई महोत्सव मनाया जाता है। कौन सा महोत्सव? संघाई महोत्सव। संघाई एक हिरण का नाम है और ये यहाँ का राजकीय पशु है जो कि केबुल लामजाओ नेशनल पार्क में मौजूद है, ठीक है, याद रखना ये चीज, क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। नागालैंड में एक त्योहार मनाया जाता है जिसे कहते हैं मोत्सु। क्या कहते हैं दोस्तों? मोत्सु त्योहार। मोत्सु त्योहार कुछ भी नहीं है, हॉर्नबिल को ही मोत्सु कहा जाता है। किसको? हॉर्नबिल को ही क्या कहा जाता है? मोत्सु कहा जाता है। तो ये बिहू, बगुरम्बा, सत्रिय, ये सभी एक नृत्य हैं। और ये आप देख सकते हैं आंके नृत्य की बात हो रही है, आंके नृत्य की बात हो रही है। आप देखिए मेल्स के द्वारा ये मुख्य रूप से नृत्य किया जाता है। The executive power of the union vested in, कहते हैं कि भारत ने मोस्टली चीजें ब्रिटेन से ली, बस एक चीज ब्रिटेन से नहीं ली, वो है राष्ट्रपति का पद। जहां ब्रिटेन में आज भी मोनार्की है, मतलब वहां पे जो सर्वोच्च है वो वहां की रानी होती है, उसी तरीके से भारत में जो सर्वोच्च है वो राष्ट्रपति है। लेकिन ब्रिटेन से प्रधानमंत्री की जो सर्वोच्चता है, जो पावर है, जो सुप्रीमेसी है, वो उन्होंने ब्रिटेन से ही ली। मतलब जो भी करता धरता होगा वो प्राइम मिनिस्टर होगा, लेकिन किसके नाम पर कार्य करेगा? राष्ट्रपति के नाम पर कार्य करेगा। तो भारत में जो भी डिसीजन लिए जाएंगे, जो भी कानून बनाए जाएंगे, वो सारे के सारे, हाँ आनंद, हाँ अरे ओके ओके, मैं यार अभी क्लास में हूँ, दस मिनट में कॉल करता हूँ, ठीक है, दस पंद्रह मिनट में।
तो राष्ट्रपति will be the right answer. बात समझ में आ गई। आगे चलें दोस्तों, अगला प्रश्न। अब आप लोग मुझे एक क्वेश्चन बताइए कि हमारी जो पार्लियामेंट है, हमारी जो संसद है, वो किस व्यक्ति के द्वारा डिजाइन किया गया था? देखते आपको याद है कि नहीं है। वैसे मैंने बहुत बार बताया है, लेकिन फिर भी याद करना, देखो रिपीट करते रहना चाहिए इंसान, ठीक है। इंस्टाग्राम पे है भैया, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। एक लड़का कह रहा है कि सर एफबी और इंस्टाग्राम बैन होने वाला है क्या? देखो हो सकता है बैन हो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बैन होगा। तो ये अफवाह है एक तरीके, पूरी तरीके से कि एफबी और इंस्टाग्राम बैन होने वाला है। सरकार की कुछ पॉलिसीज हैं, आप जानती हो कि हर सरकार चाहती है कि जो भी चीज़ हो उसके हिसाब से हो। तो सरकार की कुछ पॉलिसी थी, सरकार ने तीन महीने पहले इंस्टाग्राम, जितनी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां पर लोग अपनी बात रखते हैं, जिसमें मुख्य रूप से तीन प्लेटफॉर्म की बात है, सबसे बड़े सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यही है। कौन कौन से हैं? एक तो है एफबी, फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर। इन तीनों ही प्लेटफॉर्म को तीन महीने पहले नोटिस भेजा था कि भैया ये ये पॉलिसी आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। लेकिन तीन महीना होने के बावजूद भी उन कंपनियों ने उन पॉलिसी को एक्सेप्ट नहीं की, क्योंकि वो उनके ग्लोबल पॉलिसी से मैच नहीं करती है। बात समझ नहीं समझ रहे हैं? हर एक कंपनी के ग्लोबल पॉलिसी होती है, वो हर देश में उन्हीं पॉलिसी को अप्लाई करना चाहता है। लेकिन सरकार ने कहा कि नहीं भाई, हम आपकी ग्लोबल पॉलिसी से जो है वो नहीं है, सहमत नहीं है, आपको ये पॉलिसी एक्सेप्ट करनी पड़ेगी अगर आपको सब देश में काम करना है। अब आप समझ ही सकते हो कि सोशल मीडिया में हर एक सरकार चाहती है कि उसके खिलाफ कोई भी चीज ना बोली जाए, ना कही जाए। कुछ ऐसी बातें, कुछ ऐसी पॉलिसी सरकार चाहती थी, जो कि 25-26 तारीख की उसकी लास्ट डेट है। 26 तारीख तक उनको लास्ट डेट दी गई थी कि अगर 26 तारीख तक आपने एक्सेप्ट नहीं किया तो आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। तो वो 26 तारीख लास्ट डेट थी, ठीक है। ये आंसर हो जाएगा एडविन लुटियंस। क्या हो जाएगा दोस्तों मेरे? Edwin Lutyens. Next question, which temple is known as the black pagoda? कौन से मंदिर को ब्लैक पगोडा नाम से जाना जाता है? बताइए फटाफट।
तो भाई क्या हो जाएगा? कोणार्क का सूर्य मंदिर। अब आप लोग मुझे ये बताएंगे कि कितने सूर्य मंदिर वर्तमान में मौजूद हैं? How many sun temple is there? सूर्य मंदिर की संख्या कितनी है? कौन बताएगा सूर्य मंदिर की संख्या कितनी है? कितने सूर्य मंदिर हैं भारत में? भारत में नहीं, पूरे विश्व में। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए, तो सूर्य मंदिर का निर्माण किसने? नरसिंहदेव प्रथम ने करवाया था। और ये कहाँ पर है आपको पता होना चाहिए, कोणार्क में है। और कोणार्क कहाँ पर है? उड़ीसा में है, ठीक है। और ये किस आकार में? रथ के आकार में है, ठीक है, ये भी आप भी याद रखना। तो राइट आंसर बनेगा टोटल चार सूर्य मंदिर है। कितने सूर्य मंदिर हैं? चार सूर्य मंदिर है। एक जम्मू कश्मीर में है, ठीक है, एक भारत में है, दो भारत में है, तो एक मढ़ेरा में, बिल्कुल सही है। टोटल चार सूर्य मंदिर है। केदारनाथ और बद्रीनाथ दोनों के दोनों कहाँ पर है दोस्तों? उत्तराखंड में है। और अमरनाथ की अगर हम बात करें तो ये जम्मू कश्मीर के ऊपर चले जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देवान प्रिय और प्रियदर्शी, देवान प्रिय और प्रियदर्शी नाम से किसे जाना जाता है? Who is known as the Devanpriya और प्रियदर्शी? गौतम बुद्धा, बिंदुसार, अजातशत्रु और अशोक। न्यूमेरिकल की क्लास अब कब होगी? न्यूमेरिकल की क्लास आज है ना, साढ़े नौ बजे Unacademy के ऐप पर फ्री क्लास है, कोई पैसा नहीं है, जरूर ज्वाइन करना। अभी न्यूमेरिकल की क्लास तो करवा रहा था मैं दो तीन दिन से। देवान प्रिय और प्रियदर्शी नाम से किसे जाना जाता है? गौतम बुद्ध, बिंदुसार। बिंदुसार के बारे में कल बताया था मैंने, इनका नाम क्या है, देखते हैं कितने लोगों को याद है। Ashok is the right answer. कल ही मैंने बताया था बिंदुसार का नाम, याद है या भूल गए? याद है या फिर भूल गए? बिंदुसार का कल ही नाम बताया था मैंने क्वेश्चन में। यस, बहुत बढ़िया, एक लड़के ने बता दिया है और ये लड़का है सुनील कुमार। गुड बेटा, आंसर है अमित घात, अमित्र घात, ये नाम था बिंदुसार, ठीक है। गौतम बुद्ध का आपको सबको ही पता है, बताने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो दोस्तों अशोक मौर्य वंश का तीसरा राजा, आपको पता ही है, देवानप्रिय और प्रियदर्शी आदि नामों से उल्लिखित किया जाता था, है ना। इसे हम शिलालेखों का जनक भी कहते हैं। बुद्ध धर्म को इसने अपनाया था। Which Indian player is popularly known as the pocket diamond? किस भारतीय खिलाड़ी को पॉकेट डायनेमो कहा जाता है? डायमंड नहीं है, डायनेमो है। दोस्तों ये जो पॉकेट डायनेमो है ना, इन्होंने हेलसिंकी मतलब 1952 के ओलंपिक खेलों में, ओलंपिक खेलों में, ओलंपिक गेम्स में भारत का पहला पर्सनल निजी ओलंपिक मेडल जीता था। भारत का पहला निजी ओलंपिक, निजी जो है वो मेडल है, ओलंपिक जो मेडल है वो इन्हीं के द्वारा जीता गया था 1952 में। पूरा नाम क्या हो जाएगा? KD Jadhav. KD Jadhav will be the right answer. पूरा नाम क्या हो जाएगा? काशबा, काशबा दादा साहब जाधव। ये है काशबा दादा साहब जाधव, जो कि उन्नीस सौ बावन के जो हेलसिंकी में समर ओलंपिक हुए थे उसमें इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता। क्या जीता था? ब्रॉन्ज मेडल जीता था। इसी तरीके से दोस्तों हॉकी के जादूगर ध्यानचंद को कहते हैं, फ्लाइंग सिख मिल्खा सिंह को कहते हैं और हरियाणा हरिकेन कपिल देव को कहते हैं। जिसमें से हरियाणा हरिकेन अभी पूछा गया था ntpc के पेपर में जो अभी चल रहे थे कि हरियाणा हरिकेन नाम से किस स्पोर्ट पर्सन को कहा जाता है, तो वो आंसर हो जाएगा दोस्तों कपिल देव। अच्छा, दादा किसे कहते हैं जरा बताएंगे मुझे, दादा किसे कहा जाता है, किस खिलाड़ी को दादा नाम से पुकारा जाता है, बताएंगे फटाफट। दादा नाम से सौरव गांगुली। क्या हो जाएगा? सौरव गांगुली। ठीक है, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, कोरोना में क्वारंटाइन का उल्लंघन करने पर आईपीसी की धारा के तहत केस दर्ज किया जाता है। बढ़िया प्रश्न है। क्वारंटाइन हो गए हैं आप लोग, या फिर मान लीजिए लॉकडाउन लगा है आपके शहर में, लेकिन आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि लॉकडाउन चल रहा है या क्या चल रहा है, आपको तो बाहर जाके टहलना है, घूमना है, सभी चीजें करनी है। तो आपको पुलिस वाले पकड़ के बंद कर देंगे। अब जब पुलिस वाले पकड़ के बंद करेंगे तो आर्टिकल कौन सा लगेगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है भैया। चार तीन सौ चार हत्या वाला हो गया या चार सौ बीसी वाला हो गया। Section three two sixty nine is the right answer. इस प्रश्न को करने का तरीका था कि आप एलिमिनेशन मेथड का उपयोग करें। किसका उपयोग करें? एलिमिनेशन मेथड का उपयोग करें। ठीक है भैया, ये तो हत्या वाला हो गया तीन सौ चार, चार सौ बीस फोर्जरी हो गई है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मिनट।
तो 269 के तहत अपराधी को 6 महीने की जेल या फिर जुर्माना या फिर दोनों मिलता है, और धारा 273 के तहत 2 साल का जुर्माना या फिर दोनों मिलता है। यूनेस्को विश्व विरासत साइट में कौन सा शहर शामिल नहीं है? Which of the following city is not included in the UNESCO world heritage site? Bharat की टोटल 37 वर्ल्ड हेरिटेज साइट इंक्लूड है, याद रखेंगे, जिसमें 30 नेचुरल हैं, बाकी की शहर वगैरह में आ जाती हैं। अच्छा दोस्तों, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहां पर है? पेरिस में, ऑलरेडी हम बता चुके हैं इसके बारे में। आगे चलें, बाकी चलें, कौन सी सिटी नहीं है? तो मुंबई है। क्यों मुंबई है? क्योंकि यहाँ पर अजंता है, एलोरा है, सभी चीजें हैं। जयपुर भी है, हवा महल है, है ना, ये सभी चीजें हैं। अहमदाबाद भी है, लेकिन दोस्तों बेंगलुरु में ऐसा कुछ भी नहीं है कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में से इंक्लूड किया जाए। Bengaluru will be the right answer. ISRO का हेडक्वार्टर कहां पर है? बेंगलुरु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तो अब देखो बेंगलुरु इसमें नहीं है, इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है। उसके हेड का नाम क्या है? ऑड्रे अजोले इसके हेड का नाम है। इसकी, इसका निर्माण हुआ था 16 नवंबर 1945 को। निर्माण कब हुआ था? 16 नवंबर 1945 को। अब अलग-अलग सबसे पहले भारत में जिस साइट को वर्ल्ड हेरिटेज में इंक्लूड किया गया था उसका नाम था काजीरंगा नेशनल पार्क, जो कि 1985 में ऐड किया गया है। लेकिन सिर्फ काजीरंगा नहीं था, इसके साथ में 3 साइट और भी थी, काजीरंगा, केलाउदी घाना नेशनल पार्क और मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इन तीनों चीजों को भी ऐड किया गया था कब? 1985 में। उसके बाद 1988 में नंदा देवी और, और वैली ऑफ फ्लावर को ऐड किया गया, फिर सुंदरबन को ऐड किया गया, वेस्टर्न घाट को ऐड किया गया। इसी तरीके से धीरे धीरे करके सभी चीजों को ऐड करते गए। जयपुर सिटी को दोस्तों 2020 में ऐड किया गया था, ये भी याद रखेंगे, और बाकी सिटियों को इस तरीके से ऐड किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सभी चीजें आप देख सकते हैं जिन्हें हम ऐड किए गए हैं। राज्यसभा का पहला सत्र कब? गिरी यादव कह रहे हैं sir it's required that you can provide the static GK and group D previous question. भैया स्टैटिक जीके तो है ही है। गिरी यादव, जो बेस्ट क्वेश्चन है उन्हें मैं खोज खोज के ला रहा हूं, आपको ntpc का मटेरियल भी दे रहा हूं ताकि आप 2018 में हुए पेपर से जज ना करें, बल्कि 2020 में जो पेपर हो रहा है टीसीएस वाला उससे जज करें पेपर को, क्योंकि टीसीएस का हमेशा पैटर्न अलग होता है और इसके पहले जो कंपनियों ने कराया था उन्हें हटा दिया गया, उनका पैटर्न अलग था। तो टीसीएस के पैटर्न से चलें, पुराने पैटर्न से भी चल सकते हैं, लेकिन लेवल आपका वही रहना चाहिए। साइंस के क्वेश्चन आने ही आने हैं, ये सभी चीजें आने ही आनी है, न्यूमेरिकल आने ही आने हैं, तो नए पैटर्न से चलने की कोशिश करें। सबसे पहला राज्यसभा का सत्र हुआ था 1952 में। कब हुआ था दोस्तों?
टू में। राज्यसभा की अगर हम बात करें, कुल संख्या सबको पता है ढाई सौ है, जिसमें बारह सदस्यों को मनोनीत किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। हर एक तिहाई सदस्य हर दो साल में क्या हो जाते हैं, रिटायर्ड हो जाते हैं। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का होता है। राज्यसभा का आर्टिकल अस्सी है। राज्यसभा का जो सदस्य होता है उसकी मिनिमम आय, मिनिमम जो, जो क्या कहते हैं आयु है वो तीस साल होनी चाहिए। अगर वो तीस साल से कम है तो वो राज्यसभा का सदस्य नहीं हो सकता। राष्ट्रपति बनने के लिए मिनिमम आयु कम से कम पैंतीस साल होनी चाहिए। Next question, ninth schedule was added in the constitution for which amendment? Bharat में क्या था पहले, जमींदार हुआ करते थे। किसी के पास दस हजार बीघा जमीन है। ये ललित, ललित तुम ना ये बहुत कमेंट करते हो, ये कमेंट करना कम कर दो, नहीं तो हम तुमको ब्लॉक कर देंगे। ये बहुत कमेंट करता है इधर उधर। हाँ भैया गुड़िया यादव, ये क्लास डेली होती है शाम को छह बजे। संविधान में नौवीं अनुसूची, तो दोस्तों पहले जमींदारों के पास बहुत सारी जमीन हुआ करती थी। सरकार किसी के पास पांच सौ बीघा जमीन है, किसी के पास दो हजार बीघा जमीन है, तो सरकार ने कहा ये गलत बात है, ये तुम्हारी जमीन नहीं है, तुमने गरीबों से छीन रखी है। तो सरकार नाइन्थ शेड्यूल लेके आई थी, नौवीं अनुसूची लेके आई थी, जिसमें जमींदारी एक्ट आया था। इस जमींदारी एक्ट का बहुत ज्यादा विरोध हुआ क्योंकि सबसे ज्यादा जमी-, जमींदार जो थे वो सरकार के ही अंग थे, सरकार के ही पार्ट थे, जिनमें राजा महाराजा आते थे। तो नाइन्थ शेड्यूल पहले अमेंडमेंट के के दौरान आया था नाइनटीन फिफ्टी वन में, नाइनटीन फिफ्टी वन में, याद रखेंगे सभी लोग, ठीक है, नाइनटीन फिफ्टी वन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो कुछ इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है। फोर्थ अमेंडमेंट में क्या हुआ, नाइन्थ शेड्यूल को ऐड किया गया। सेवेंथ अमेंडमेंट में क्या हुआ, फोर्टी फोर मोर जो है, उसी में ऐड कर दिए गए, ठीक है। Next question, which place is not related to Buddha? Mahatma Buddha से कौन सा प्लेस रिलेटेड नहीं है? महात्मा बुद्ध का जन्म सबको पता है कहां पे हुआ, लुम्बिनी में हुआ, शाक्य कुल में हुआ। बचपन में जो है, बचपन में कुछ आयु के बाद जब उनकी शादी हो जाती है तो इन्हें ब्रो, ब्रो, मतलब वैराग्य हो जाता है और घर छोड़ देते हैं। लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ। सारनाथ में सबसे पहले क्या हुआ, इन्होंने उपदेश दिया, पहला उपदेश सारनाथ में दिया था।
कुशीनगर में इनकी मृत्यु हुई, ये भी आपको पता है। बोध गया में इनको ज्ञान प्राप्त हुआ। सबसे ज्यादा उपदेश इन्होंने वैशाली में दिए। क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो उपदेश देते थे वो किस भाषा में देते थे, तो पाली प्राकृतिक भाषा में सबसे ज्यादा उपदेश देते थे। लेकिन इलाहाबाद और प्रयागराज इससे संबंधित नहीं है। इलाहाबाद शहर अकबर ने बसाया था। किसने बसाया था? अकबर ने बसाया था। हाल ही के दिनों में इसका नाम बदल के प्रयागराज कर दिया गया। अभी भी आप इलाहाबाद में जाओगे तो वहां पे आपको अकबर का किला बड़ा सा बना हुआ दिखाई देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूदान आंदोलन। मैंने अभी जमींदार की बात कर रहा था, तो एक बहुत ही बड़े व्यक्ति थे, रिस्पेक्टेड पर्सन थे, और इन्होंने एक आंदोलन चलाया कि लोगों को अपने मन से, अपनी स्वीकृति से लोगों को जमीन गिफ्ट देनी चाहिए। बहुत ज्यादा जमीन है तो आप सभी को ध्यान दीजिए, राइट। इसे कहते थे भूदान आंदोलन। तो भूदान आंदोलन चलाया गया था एक व्यक्ति के द्वारा जिनका नाम था Acharya Vinoba Bhave. C is the right answer. Acharya Vinoba Bhave will be the right answer. Mahatma Gandhi के बारे में प्रश्न पूछा जाता है कि सबसे पहली बार महात्मा गांधी कब गिरफ्तार हुए थे? सब पहली बार, पहली कब गिरफ्तार हुए थे और क्यों गिरफ्तार हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बताएंगे जरा सभी लोग कि सबसे पहली बार महात्मा गांधी को अरेस्ट कब किया गया था? जब वो साउथ अफ्रीका में थे। ठीक है, जब वो साउथ अफ्रीका में थे तो द डेट वाज 1908। 1908 में गांधी जी को एक नियम आया था, इसमें अंग्रेजों ने कहा कि जितने भी अश्वेत व्यक्ति हैं उन्हें अपने साथ में आइडेंटिटी कार्ड लेके चलना पड़ेगा, जिससे ये क्लैरिफाई हो पाए कि वो किस देश से कहां के। तो ये एक डिस्क्रिमिनेशन था जिसके खिलाफ गांधी जी को गिरफ्तार किया गया था 1908 में। गांधी जी ने सबसे पहले एक पहली बार किस कांग्रेस अधिवेशन में पार्टिसिपेट किया था? 1901 में। Next question, the calcium hypochlorite is commonly known as, तो कैल्शियम हाइपोक्लोराइड लिखो या फिर कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड लिखो, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड लिखो या फिर कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड लिखो, एक ही बात है। बताइए आंसर, क्या मिस्टेक है भाई, बताओ जरा।
फॉर्मूला क्या बनेगा दोस्तों? C A O C L two. और ये किसका फॉर्मूला है दोस्त? ये है कैल्शियम ब्लीचिंग पाउडर का। This is the right answer, सबका सही है। अब ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग हम कहाँ पे करते हैं दोस्तों? एक तो कलर को हटाने के लिए, जिसे हम कहते हैं कलर डिकलाइजेशन। सफेद ब्लैक कलर की शर्ट है, ब्लीचिंग पाउडर में डाल दो व्हाइट हो जाएगी। कोई व्यक्ति काला है, ब्लीच कर दो गोरा हो जाएगा। ऐसा होता नहीं है, मजाक कर रहा हूँ, सीरियसली मत लेना। लेकिन हाँ, अगर आप धूप में जाते हैं, धूल डस्ट में जाते हैं, कोई वैसे गंदे मतलब कोई ऐसी कार्य करते हैं जिसमें बहुत सारा आपका कलर जो टैन हो रहा है, तो उसके लिए आप ब्लीचिंग पाउडर यूज कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा यूज करोगे तो स्किन खराब हो जाएगी, राइट। आगे चलें तो ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला होता है C A O C L two, quicklime का फॉर्मूला होता है C A O, calcium hydroxide, C calcium hydroxide का फॉर्मूला होता है सी ओ एच का होल ट्वाइस, और कैल्शियम नाइट्रेट जिसे कहते हैं सॉल्ट पीटर, इसका फॉर्मूला होता है सी ए एन ओ थ्री का whole twice four H two O. Ozone layer को मापने की एसआई इकाई क्या? एक क्वेश्चन पूछा गया था कि ओजोन गैस, ओजोन जो गैस है वो कैसे बनती है? दोस्तों ऑक्सीजन जो गैस होती है, जब इस पर अल्ट्रावायलेट रेज पड़ती है, कौन सी रेज? यूवी रेज, एक मिनट, यूवी रेज पड़ती है, तो अल्ट्रावायलेट रेज जब ऑक्सीजन से रिएक्ट करती हैं तो ये जो ऑक्सीजन है ये कन्वर्ट हो जाती है O3 में, और ये जो O3 है इसे हम ओजोन कहते हैं। इसकी थिकनेस मापने के लिए जिस यूनिट का उपयोग करते हैं उसे हम डॉब्सन कहते हैं। डॉब्सन एक वैज्ञानिक का नाम था जिन्होंने सबसे पहले इसको मेजर करने के तरीके बताए थे। ये चीज भी आप याद रखेंगे। दोस्तों ओजोन लेयर को डिस्ट्रॉय करने के लिए भी एक गैस है जिसका नाम है C F C S, chlorofluorocarbon. क्या नाम है दोस्तों? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अच्छा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन का भी हाल ही के दिनों में इसका नाम बदल चुका है, इसे हम फ्रेऑन गैस भी कहते हैं, जो कि मुख्य रूप से किसमें पाई जाती है? जो कि मुख्य रूप से एसी में पाई जाती है, राइट, फ्रिज में पाई जाती है। ये कूलेंट गैस है, ठंडा करने का कार्य करती है। तो एसी और फ्रिज में ये जो गैसेस हैं वो मुख्य रूप से पाई जाती है। अगर हम डेसिबल की बात करें तो ध्वनि की तीव्रता, साउंड जो है, साउंड की जो इंटेंसिटी है उसे मापने के डेसिबल का उपयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन इस क्लास का आपके सामने ये आया, ये रहा। In the terms of production, which of these is the largest train coach manufacturing unit in the world? विश्व में, पूरे विश्व में सबसे ज्यादा ट्रेन कोच बनाने वाली ट्रेन फैक्ट्री या ट्रेन कोच फैक्ट्री कौन सी है, इकाई कौन सी है, ये आपको बताना है। ये पूरे विश्व की बात हो रही है, भारत की बात।
Lalit, don't get personal, right? I am warning you again and again, don't get personal message to each other, right? बताओ। So this is the integral coach factory in the Chennai. This is the integral coach factory in the Chennai. कहां पर है? चेन्नई में दोस्तों, है ना, याद रखना ये चीज। तो ये टोटल 40 क्वेश्चन थे, ये केबीसी में आया था क्वेश्चन, 25 लाख में पूछा गया था, <laughs> तो वहां पे मैंने ले लिया है, ठीक है। अच्छा, अब एक इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है, एक मिनट इसको प्रॉपरली ले लेते हैं। Okay, so here we have, okay, देखो दोस्तों, सबसे पहली चीज तो ये है कि अभी मैं रात में कुछ समय के लिए आपको थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जो बच्चे थ्योरी पढ़ना चाहते हैं, जो बच्चे एक एक चैप्टर पढ़ना चाहते हैं, हर एक चीज को शुरू से पढ़ना चाहते हैं, वो बच्चे सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ऐसा नहीं कि सब्सक्रिप्शन का बहुत ज्यादा प्राइस है, हाई प्राइस है। आप एक महीने का 1300 रुपए है, लेकिन अगर आप 24 महीने का लेते हैं तो 7800 रुपए है। मेरा कोड लगाने के बाद, योगेंद्र कोड लगाने के बाद ये आपको 7000 रुपए में पड़ेगा। आप चाहो तो अपने क्रेडिट कार्ड से 293 रुपए मंथली पे भी ले सकते हैं। 250 रुपए का आजकल तो रिचार्ज ही होता है, तो आप यही मान लो कि हमने रिचार्ज करा लिया मोबाइल का, एक अपनी मम्मी का रिचार्ज कर दिया, पापा का रिचार्ज कर दिया, भैया का रिचार्ज कर दिया। 293 रुपए मंथली पर आपको सारे एजुकेटर मिलेंगे, math, English, science, social science वगैरह वगैरह, सारे बैचेस में पढ़ने का मौका मिलता है। आपको पीडीएफ मिलती है, आपको नोट्स मिलते हैं, आपको एमसीक्यू मिलता है, टेस्ट सीरीज मिलती है, सब कुछ आपको 293 रुपए महीने मिलता है। कोड क्या अप्लाई करना है? योगेंद्र कोड अप्लाई करना है। दूसरी चीज, अगर आप ये सब्सक्रिप्शन फ्री में लेना चाहते हैं तो फिर आपको अपना टैलेंट दिखाना पड़ेगा। हर संडे को कॉम्बैक्ट होता है, कॉम्बैक्ट में पार्टिसिपेट करिए। अगर आपकी 1 से लेके 3 तक रैंक आती है तो आपको फ्री में मिलेगा। अगर आपकी 3 से लेके 10 तक रैंक आती है तो आपको 75% ऑफ में मिलेगा। इसी तरीके से 500, टॉप 500 तक कोई ना कोई गिफ्ट आपको मिल जाएगा, कोई ना कोई डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। रात में 9:30 बजे वाली क्लास में आज जो चीज हम पढ़ेंगे 9:30 वाली क्लास में, वो है लाइट का पार्ट 2। तो इसे जरूर देखें जिन बच्चों ने नहीं देखा है। This is a theory class. अगर आपकी बिल्कुल भी साइंस सही नहीं है, अगर आपको रेलवे Group D का पेपर क्लियर करना है, this is must watch class for you. रात में 9:30 बजे ये क्लास हो। सर एक, सर एक दिन टेस्ट ले लो आप नाइट वाली क्लास में।
ठीक है, चलो तो आज की क्लास को हम लोग यहीं पे बाइंड अप करते हैं, यहीं पे समाप्त करते हैं, यहीं पे खत्म करते हैं। मेरा कोड अप्लाई कर सकते हैं। रात में साढ़े नौ बजे वाली क्लास जो प्लस क्लास है उसमें जरूर जुड़ें, ठीक है, बहुत ही मजा आता है उसमें, आपको पोल वगैरह में भी पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता है। तो आज की क्लास को हम यहीं पे खत्म करते हैं। गुड नाइट, टेक केयर, अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें, सही रहें। दूसरी चीज, कोरोना भी गया नहीं है, ऐसा मत सोचे कोरोना चला गया है, केसेस कम हो गए। ये केसेस केवल डेटा में कम हो गए, लेकिन अभी भी लोग जूझ रहे हैं। समझ में आया कि नहीं आया? तो केसेस कम करने के बहुत सारे तरीके हैं, आप, आप टेस्टिंग कम कर दो, ये कम कर दो, वो कर, कर दो, तो डाटा पे मत जाएं। डाटा अगर सही होते तो बात ही कुछ और थी। घर में रखें, अपना ख्याल रखें, परिवार का ख्याल रखें, आसपास सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, टेक केयर।